माग महात्मिय, श्री गनेशाय नमा, अत्ष्री पद्म पुरानान तरगत, माग मास महात्मिय, पहला अध्याय, नारायन नमस्कृत्य नर्चैव नरोत्तमम, देवी सरस्वती चैव ततो जयमुदिरेत, अर्थात सारे संसार के करता श्री भगवान विश्नू माता लक्ष्मी और देवी सरस्वती तता श्री देव गुरु ब्रिहस्पती जी के चरण कमलों में नमस्कार करके मैं इस माग मास महात्मिय का वर्नन करता हूँ एक समय श्री सूथ जी ने अपने गुरु श्री व्यास जी से कहा है आदर्निय गुरु देव क्रिपा करके आप मुझसे माग मास का महात्मिय कहिए क्योंकि मैं आपका शिश्य हूँ व्यास जी कहने लगे कि रगुवंश के राजा दिलीप एक समय यग्य के स्नान के पश्चात सुंदर वस्त्र पहनकर शिकार की सामगरी से युक्त कवच और शोभायमान आभूशन पहने हुए अपने सिपाहियों से घिरे हुए जंगल में शिकार के लिए अपने नगर से बाहर निकले उनके सिपाही जंगल में शिकार के लिए म्रिग, व्यागर, सिंग आदी जन्तूओं की तलाश में इधर उधर फिरने लगे उस वन में वनस्तली अत्यंत शोभा को प्राप्त हो रही थी वन में कहीं व्रिक्षों पर मोर नाच रहे थे कहीं कहीं म्रिगों के जुन्द फिरते थे, कहीं गीदर अपना भयन कर शब्द कर रहे थे, कहीं गैंडों का समू हाथियों के समान फिर रहा था, कहीं व्रिक्षों के कोटरों में बैठे हुए उल्लू अपना भयानक शब्द कर रहे थे, कहीं सिमों के पच्चिनों के साथ धायल मृगों के रक् उसी समय राजा के सिपाहियों के बाजे की आवाज सुनकर एक म्रिग वन में से निकल कर भागने लगा और बड़ी बड़ी चौकरियां भरता हुए आगे बड़ा राजा ने उसके पीछे अपना घोड़ा दोड़ाया परंतु म्रिग पूर्ण शक्ती से भागने लगा म्रिग काटेदार व्रिक्षों के एक जंगल में घुसा और राजा ने भी उसके पीछे वन में प्रवेश किया परंतु दूर जाकर म्रिग राजा की द्रिष्टी से ओजल होकर कहीं निकल गया राजा निर्जन वन में अपने सैनिकों सहित प्यास के मारे अती दुखी हो गया दोपहर के समय अधिक मार्ग पर चलने से सैनिक ठक गए और भोड़े रुग गए कुछ थोड़ी देर बाद राजा ने एक बड़ा भारी सुन्दर सरोवर देखा जिसके किनारों पर घनेव रिक्ष थे इसका जल सजजनों के हृदय के समान पवित्र था सरोवर का जल लहरों से बड़ा सुन्दर लगता था जल में अनेक प्रकार के जल जन्तू मचलियां आदी स्वचंदता से इधर उधर फिर रही थी दुष्टों के समान निर्दई चित वाले मगर मच भी थे किसी किसी जगल लोभी के घर के समान से माल भी पड़ी हुई थी जैसे विपत्ती में पढ़े हुए लोगों के दुखों को हरने वाले दानी पुरुष के समान ये सरोवर अपने जल से सब को सुखी करता था जैसे मेग चालक के डग को हरता है इस सरोवर को देखकर राजा की थकावत दूर हो गई रातरी को राजा ने वहीं विश्राम किया और सैनिक पहरा देने लगे और चारों तरफ फैल गए रात के अंतिम समय में शुकरों के एक जुन्द ने आकर अंतिम समय में पानी पिया और कमल के जुन्द के पास आया तब शिकारियों ने साफधान होकर शुकरों पर आक्रमन किया और उनको मार कर पृत्वी पर गिरा दिया उस समय सब शिकारी को लाहल करते हुए बड़ी प्रसन्नता के साथ राजा के पास दे और राजा प्रभात हुआ देखकर उनके साथ ही अपनी नगरी की तरफ चल पड़ा रास्ते में एक तपस्वी को देखा जिसका शरीर तपस्या और नियम के कारण बिल्कुल सूख गया था जो मुरिग छाला और वलकल पहने हुए था राजा ने ऐसे घोर तपस्वी को देखकर बड़े आश्चर्य से उसको प्रणाम किया और हाथ जोड़कर खड़ा हो गया तब तपस्वी ने राजा को कहा कि हे राजन इस पुन्यशुब माग में इस सरोवर को छोड़कर तुम यहां से क्यू जाने की इच्छा करते हो